सो, आज हम करेंगे step number three that is design of section आज हम GANTRY girder के section को डिज़ाइन करेंगे। जैसे कि हमें पता है GANTRY girder का जो section होता है वो दो आ, दो गर्डर्स को कंबाइन करके बनता है। एक हमारे पास section होता है I section और दूसरा होता है सी section जब हम दोनों को कंबाइन करते हैं तो हमारे पास बन जाता है GANTRY girder. तो देखते हैं क्यों हमने दो section को लिया, क्या रीज़न था, तो उसका कारण भी हम आगे जाके देखते हैं क्या हो सकता है। तो सबसे पहले डिज़ाइन करने के लिए section को हमारे पास क्या होना चाहिए, हमारे पास स्टील टेबल बहुत ज़रूरी है, ठीक है। होप सो स्टील टेबल होगा, अगर नहीं है तो तुम गूगल कर सकते हो, तो पूरा का पूरा स्टील टेबल तुम डाउनलोड भी कर सकते हो, तो वहाँ जाके तुम्हें section के बारे में पता चल जाएगा जो हम लेंगे। तो सबसे पहले कहते हैं कि एक section मॉडलस लो, मॉडलस ऑफ section ले लो, अप्रोक्सीमेट मान के चलो कि कितना होगा, थोड़ा आइडिया हमें हो जाएगा कि हमें section कौन सा लेना है, तो उसके लिए section मॉडलस निकालना पड़ेगा। section मॉडलस का हमारे पास फॉर्मूला दिया हुआ है, section modulus that is Z P Z, it is equals to 1.4 into M Z moment and divide by F Y. जब हम इसको सॉर्ट आउट करेंगे तो हमारे पास अप्रोक्सीमेट section मॉडलस आ जाएगा। तो मोमेंट जो थी वो हमारी कितनी आई थी, हमने निकाली थी, वो आई थी seven six seven six point one six kilo newton metre. तो ये हमारी मोमेंट आई थी, इंटू वन पॉइंट फोर कर देना है, डिवाइड बाई टू फिफ्टी जो हमारा एफ वाई यील्ड स्ट्रेंथ है। जब इसको सॉर्ट आउट करेंगे तो हमारे पास आंसर में आ जाएगा section मॉडलस अप्रोक्सीमेट, वो कितना आता है three thousand and seven hundred and eighty six point four nine into ten raise पर थ्री एम एम क्यूब। तो ये आ जाता है हमारे पास अप्रोक्सीमेट section ऑफ मॉडलस। तो इस section ऑफ मॉडलस को हमने लेना है जो हमारे पास three three thousand seven hundred eighty six आया है। इसको लेके हमने क्या जाना है, स्टील टेबल में जाना है और वहां पर चेक करना है कि इससे ज़्यादा section मॉडलस किस section का या I section का था। तो जब हम वहां पर गएंगे, वहां पर GANTRY section के कॉम्बिनेशन भी होते हैं हमारे पास, तो हम वो भी ले सकते हैं। तो it's up to us हम कौन सा section वहां से उठाते हैं। बस हाँ, एक कंडीशन उसकी सेटिस्फाई करनी चाहिए, वो कौन सी, हमारा section मॉडलस ये थर्टी सेवन हंड्रेड से ज़्यादा होना चाहिए, बस यही कंडीशन, ठीक है। अब उससे ज़्यादा तुम अगर section का मॉडलस लोगे तो फिर हम चेक लगाएंगे आगे जाके कि ये सेटिस्फाई कर रहा है या नहीं, मोस्ट प्रोबेबली पास हो जाता है। तो देखते हैं। तो सबसे पहले हमने स्टील टेबल से एक section लिया, that is I S W B six hundred, ठीक है, at the rate of thirteen hundred eleven point six newton metre. बाकी इसकी जो भी प्रॉपर्टीज होंगी वो हमें स्टील टेबल से मिल जाएंगी, ठीक है। इसके साथ एक I I S M C section, C section लगा हुआ है जो कि I M I S M C three hundred नाम है जिसका, at the rate of three fifty one point two newton per metre उसके टॉप पे। तो ये section हमें स्टील टेबल से लेना है। इसकी प्रॉपर्टीज देख लेते हैं। एक चीज़ तो पक्की है कि इसका जो section मॉडलस है वो थर्टी सेवन हंड्रेड से ज़्यादा है। तो बाकी इसकी प्रॉपर्टीज चेक करते हैं क्या क्या है हमारे पास।
तो I S W B उसके ऊपर रखा है I S M C. तो इसकी रेलेवेंट प्रॉपर्टीज़ देख लेते हैं। प्रॉपर्टीज़ हमारे पास एरिया है, थिकनेस है, थिकनेस ऑफ वेब है, विड्थ ऑफ फ्लेंज है, मोमेंट ऑफ इनर्शिया है, डेप्थ ऑफ section है, रेडियस और एट the root है। तो ये सारी प्रॉपर्टीज़ है हमारी, वहीं से मिल जाएंगी। तो एक है I section I S W B six hundred की प्रॉपर्टीज़ और दूसरा है C section that is I S M C three hundred की प्रॉपर्टीज़। तो एरिया I section का है सेवनटीन थाउजेंड और सी सेक्शन का है forty five hundred. Thickness of flange है ट्वेंटी वन पॉइंट थ्री और इसकी थिकनेस कितनी है थर्टीन पॉइंट सिक्स। इसकी thickness of web I section की इलेवन पॉइंट टू है और सी सेक्शन की सेवन पॉइंट सिक्स है। विड्थ ऑफ फ्लेंज है हमारे पास टू फिफ्टी, यहाँ पर विड्थ ऑफ फ्लेंज आ जाती है नाइन्टी। उसी तरह मोमेंट ऑफ इनर्शिया है about one zero six one nine eight point five into ten raise power four. वैसे ही सी सेक्शन का मोमेंट ऑफ इनर्शिया है one six six three six two point six into ten raise power four. उसी तरह आई वाई, आई वाई का मोमेंट ऑफ इनर्शिया है वाई डायरेक्शन का, that is four seven zero two point five into ten raise power four और इधर सी सेक्शन का है three one zero point eight into ten raise power four. वैसे ही डेप्थ ऑफ section है हमारे पास सिक्स हंड्रेड, उधर है three hundred. Radius at root है हमारे पास सेवनटीन, इधर है C by Y that is twenty three point six. तो ये प्रॉपर्टीज हमें जो सारी की सारी प्रॉपर्टीज हैं हमें मिलेंगी स्टील टेबल से। अब दिक्कत क्या आई, जब हम सेक्शन रखते हैं तो हम आई और सी सेक्शन को कंबाइन रखते हैं, ठीक है, तो इसकी प्रॉपर्टीज भी कंबाइन हो जाएगी। अब प्रॉपर्टीज कंबाइन हो जाएगी, एरिया तो कंबाइन कर सकते हैं हम, दोनों का सम करेंगे हमारे पास एरिया आ जाएगा। थिकनेस ऑफ फ्लेंज भी आ जाएगी हमारी कितनी है वो भी हम सम करके निकाल लेंगे, थिकनेस ऑफ वेब भी, विड्थ ऑफ फ्लेंज भी हमारी प्लस माइनस करके निकल जाएगी। दिक्कत आती है मोमेंट ऑफ इनर्शिया में। मोमेंट ऑफ इनर्शिया जो होता है हमें वो फाइंड करना पड़ता है, तो ये हमें फाइंड करना पड़ेगा मोमेंट ऑफ इनर्शिया इनका क्या निकलता है। तो इनको सम अप करने का थोड़ा लॉन्ग प्रोसीजर है, तो वो हम देखेंगे। डेप्थ, डेप्थ भी हम सम करके निकाल सकते हैं और radius at root that is different thing. तो ये सब चीज़ें हम कुछ सम करके निकाल सकते हैं, बस एक मोमेंट ऑफ इनर्शिया जो हमें कंबाइंड निकालना पड़ेगा, तो उसी का हम स्टडी करेंगे कैसे करना है, राइट। तो ये हमने एक तरह का डिज़ाइन कर लिया। अब इस सेक्शन को हम प्लॉटिंग जब हम करते हैं तो वो कैसा प्लॉट होगा, तो वो चीज़ देखते हैं, ठीक है। तो कुछ इस तरह का प्लॉटिंग होगी। अगर मैं बनाना चाहूँ तो let's draw it, एक बार ड्रॉ करके भी देख लेते हैं, क्योंकि I section है तो सबसे हमारे पास एक I section होगा कुछ इस तरह से, ठीक है। इसकी प्रॉपर्टीज हमें दी हुई है। प्रॉपर्टीज क्या है, अब एक और चीज़ इसमें खास क्या है कि इसका रेडियस, रेडियस कहाँ पर है। ये जो एक्सिस तुम्हें दिख रही है यहाँ से लेकर यहाँ तक, ये इसकी एक्स एक्सिस है और ये इसकी वाई एक्सिस है। सिंपल एज it is तो ये है I section इसका एरिया है थिकनेस सब हमें प्रॉपर्टीज़ में गिवन है। अब दूसरा section है हमारे पास सी section C section को हम कुछ इस तरह से प्लॉटिंग करेंगे। सी section कुछ इस तरह से हमारे पास होता है सिंपल एज it is अब इसमें भी सारा एरिया वगैरह थिकनेस सब चेंज होगी। अब इसमें क्या है कि हमारे पास एक चीज़ का ध्यान रखना, ये है हमारे अगर I section को देखोगे तो ये जो है, ये है हमारा वेब और ये ऊपर जो है, ये है हमारी फ्लेंज और यहाँ पर ये वाली फ्लेंज। वैसे ही उसी तरह यहाँ पर सी section को जब हम देखते हैं तो ये जो है, ये हमारा वेब है और ये हमारी है फ्लेंजेस। इस चीज़ को याद रखना। अब क्या हुआ, इसमें भी हम रेडियस या फिर सेंटर एक्सिस जो होंगी वो भी प्लॉट करेंगे तो इसमें अगर करेंगे तो हमारे पास क्या आ जाता है, ये हमारी एक्स एक्सिस आ जाती है और यहाँ पर लगभग कहीं यहाँ पर होगा हमारा क्या, वाई एक्सिस। तो ये है हमारी वाई एक्सिस और ये है हमारी एक्स एक्सिस और यहाँ पर भी एक्स एक्सिस ये है और ये है हमारी वाई एक्सिस। अब ये चीज़ मैं क्यों तुम्हें समझा रहा हूँ, क्योंकि ये आगे बहुत काम आएगी। अब कहते हैं जब तुम्हें ये प्लॉट करना है, ये जो सी section होगा तुम्हारा, ये वाला सी section है, इसको उठा के तुमने इसके ऊपर रखना। ऊपर कैसे रखोगे तुम, कुछ इस तरह से। तो यहाँ पर तुमने लगाया सी section, कलर चेंज कर देते हैं इसका सो that easily पता चल जाए। तो यहाँ पर तुम लगाओगे इसका सी section इसके ऊपर यहाँ पर, ठीक है, यहाँ पर इसकी गई ये कुछ इस तरह से, कुछ इस तरह से हमारा GANTRY girder प्लॉटिंग होगी जब हम उसको प्लॉट करेंगे, सी section को I section के ऊपर रखेंगे। अब सबसे ज़रूरी बात क्या है यहाँ पर देखने वाली, वो ये है कि हमारा ये जो section है इसके जो एक्सिस थे, जहाँ पर जैसे यहाँ पर देख रहे हो तुम, ये जो एक्स एक्सिस था इसका यहाँ पर और यहाँ पर था वाई एक्सिस, वो चेंज हो गए। जब हमने इसको ऊपर रखा तो इसका ये जो एक्सिस, जो अब आई का एक्स एक्सिस है, इसका क्या होगा, वो वाई एक्सिस हो जाएगा, ठीक है। और जो इसका वाई एक्सिस था वो अब आई का क्या हो जाएगा, एक्स एक्सिस हो जाएगा। तो मतलब इसके जो एक्सिस हैं वो हो जाएँगे चेंज। तो बस इतना सा डिफरेंस आता है एक्सिस का, और कोई डिफरेंस नहीं है। जो इसका सी का एक्स होता है वो आई का वाई हो जाता है, क्योंकि हमने आई को ही कंसीडर करके सारा मानेंगे तो उसके एक्सिस को हमने कंसीडर करना है, ठीक है। बस ये एक्सिस की प्रॉपर्टीज गलत ना लगाना। जैसे कि यहाँ पर moment of inertia of Z हमने वन लाख कुछ देखा, तो अब यहाँ पर वाई का हमें देखना पड़ेगा, क्योंकि ये दोनों आपस में एक कॉम्बिनेशन बनाते हैं। क्यों? क्योंकि सी का जब हमने रिवर्स करके 90 डिग्री पे टर्न करके रखा तो उसका जो वाई एक्सिस था वो बन गया जेड एक्सिस, इसलिए। और उसी तरह यहाँ पर भी वही रहेगा, जो आई का वाई होगा और वो जेड का सॉरी सी का वो Z section Z Z axis होगा। तो इसलिए हमें ये चीज़ों का ध्यान रखना है।
बाकी सब इसमें सिमिलर रहेगा और कोई भी इसमें चेंज नहीं है। तो let's go again to the step number four. Step no number four पे हमारे पास ये क्या ढूंढना है हमें, elastic and plastic modulus of section. तो हमें elastic and plastic modulus of section यहाँ पर फाइंड करना है। तो जैसे कि मैंने बताया ऊपर मोमेंट ऑफ इनर्शिया से ये चीज़ निकलेगी और मोमेंट ऑफ इनर्शिया का मैंने तुम्हें बताया था क्या फ़र्क है। अब यहाँ पर जैसे डायग्राम देख ही रहे हो तो ये है हमारा I section और ये ऊपर जो रखा हुआ है इसके फ्लेंजेस थोड़े छोटे बनाए हुए हैं, तो ये है हमारा सी सेक्शन, ठीक है, इसके फ्लेंजेस थोड़े बड़े होने चाहिए थे। तो ये सी सेक्शन का जो मॉडुलस ऑफ रेडियस होगा, इसका जो एक्स वाला होगा वो इसके वाई से सम होगा और इसका जो सी का जो हमारे पास वाई है वो आई का एक्स होगा। तो बस यही डिफरेंस है। I hope समझ आ गया हो तुम्हें। तो let's start, elastic modulus निकालना फाइंड करते हैं, ये काफ़ी ज़रूरी है। So elastic modulus of section that is distance of neutral axis from compression. अब क्या हुआ, जब हमने ऊपर सी सेक्शन रख दिया तो इसका जो न्यूट्रल एक्सिस थी वो होगी शिफ्ट। तो पहले जो सेंटर एक्सिस जो होती है I section की वो तो उसके सेंटर पे होती है, अगर 600 इसकी डेप्थ है तो वो 300 पे होगी। पर क्योंकि हमने सी सेक्शन रख दिया ऊपर तो ऊपर का वेट जो है वो हो गया ज़्यादा, तो इसकी जो एक्सिस होगी वो भी शिफ्ट हो जाएगी ऊपर वाली साइड को। तो कहते हैं कि डिस्टेंस ऑफ न्यूट्रल एक्सिस सबसे पहले हमें फाइंड करना पड़ेगा। तो वो न्यूट्रल एक्सिस का डिस्टेंस कहाँ पर आएगा वो हम फाइंड कैसे करेंगे, तो उसका फॉर्मूला हमें गिवन है यहाँ पर। तो कहते हैं कि y dash that is neutral axis कहाँ पर होगी, वाई डैश डिस्टेंस मान के चलते हैं, it is equals to summation of area into y distance divided by summation of all areas. तो सिंपल सा है, समेशन करना है एरिया इनटू वाई डिस्टेंस और डिवाइड कर देना उसको summation of all the areas. तो सबसे पहले एरिया देखेंगे हम, हमारे पास कितना है, हम देखेंगे I section का। I section का हमने देखा था प्रॉपर्टीज में सेवनटीन थाउजेंड थर्टी एट हमारे पास था एरिया। अब इसका वाई जो होगा, इसकी सेंटर ऑफ एक्सिस, अब ये I section है, इसके यहाँ से लेकर इसके सेंटर तक का डिस्टेंस कितना होगा, जो इसका एक्चुअल में सेंट्रल या न्यूट्रल एक्सिस था तो वो उसके सेंटर में था, तो 600 का हाफ करेंगे तो वो 300 हो जाता है, प्लस 7.6 करेंगे ऐड, क्योंकि फ्लेंज की थिकनेस हमारे पास दी हुई है। तो सेवन सॉरी सिक्स हंड्रेड में 7.6 ऐड करना है हमने, तो ये हमारा आ जाएगा X axis, Y axis sorry. तो जब हमने वाई किया तो ये आ जाएगा 307.6 प्लस 4564, ये हमारा जाता है एरिया ऑफ सी सेक्शन। तो इसका जो एक्सिस होगा वो कितना होगा, 23.6। तो इन दोनों को सम करेंगे, डिवाइड कर देंगे 17 इनके एरिया के सम से, तो हमारे पास सेंट्रल एक्सिस आ जाती है या न्यूट्रल एक्सिस आ जाती है 247.5।
mm तो ये है हमारा डिस्टेंस किसका? हमारे न्यूट्रल एक्सिस का आउटर एज से। तो यहाँ से, अगर यहाँ से लेकर इसके two forty seven point five N N five nine M M पे जाएँगे तो वो हमारी होती है न्यूट्रल एक्सिस। तो ये हमने यहाँ पर प्लॉट कर देनी है। अब हमें न्यूट्रल एक्सिस मिल गई है तो हम आगे further moment of inertia find कर सकते हैं। तो इस डायग्राम को याद रखना हमने, इसको प्लॉट कर सकते हो तुम, क्योंकि ये आगे भी काम आएगा। तो let's go to the moment of inertia. तो मोमेंट ऑफ़ इनर्शिया जैसे कि तुम्हें बताया कि अगर z का मोमेंट ऑफ़ इनर्शिया निकाल रहे हो तो यहाँ पर क्या होगा, I Z लेंगे हम, I section का z, ठीक है, और C section channel, C channel होगा उसका हम y लेंगे मोमेंट ऑफ़ इनर्शिया, ठीक है, क्योंकि उसके रिवर्स हो गए थे डायमेंशन। तो I Z वही लेंगे हम, यहाँ पर I Z का मोमेंट ऑफ़ इनर्शिया कितना हमारा गिवन है प्रॉपर्टीज में, ठीक है, वैसे ही हमने आई वाई का भी गिवन है 310 है, plus A into H square का फॉर्मूला लगाएँगे। ए हमारा एरिया, एच हमारा डिस्टेंस जो होता है सेंटर एक्सिस से लेकर न्यूट्रल एक्सिस तक। तो हमारी जो न्यूट्रल एक्सिस थी वो 307 थी, और यहाँ पर सॉरी जो I section की न्यूट्रल थी वो 307 थी, और जो नए सेक्शन की वो 247 निकाली। तो इन दोनों को माइनस करके हम एच की वैल्यू निकाल सकते हैं। उसी तरह नीचे वाले ए एच स्क्वायर का फॉर्मूला लगाएँगे तो यहाँ पर जो न्यू न्यू न्यूट्रल एक्सिस है 247 है, और जो हमारी पहले निकाली थी वो 23.6 थी। तो इन दोनों को माइनस करके हम एच निकाल सकते हैं। तो इस तरह से हमारे पास आ जाता है I Z की value, that is one three five five four three point three into ten raise power four. तो ये हमारे पास आ जाता है moment of inertia of Z axis. तो इस तरह से हम moment of inertia of Z axis निकाल सकते हैं, ठीक है। सिंपल है, फॉर्मूला क्या लगा हमारा, वैसे तो B D cube by twelve plus A H square होता है। यहाँ पर हमारे पास आई की वैल्यू गिवन थी प्रॉपर्टीज में, बस ए एच स्क्वायर को हमने ऐड करना था और ये फॉर्मूला निकालना था। ये था हमारा जेड जेड एक्सिस का। अब हम चलेंगे वाई वाई एक्सिस पे। तो जब हम वाई वाई एक्सिस पे जाते हैं तो तब भी हमारा सेम रहता है, I Y plus I Y of I section and I Z of C channel, क्योंकि उसकी रिवर्स हो जाती है तो हमें मोमेंट दूसरी वाली डायरेक्शन का लेना पड़ेगा। तो यहाँ पर सिंपल सा एड अप करना हमने, तो y का हमारे पास 4700 आता है और I Z हमारे पास आ जाता है सी सी चैनल का 6300 के आसपास। दोनों को एड अप करेंगे तो ये आई वाई की value moment of inertia with respect to Y axis हमारे पास आ जाता है, ठीक है। इस तरह से हम दोनों को फाइंड कर सकते हैं, आई वाई और I Z को। जब हमने दोनों को फाइंड कर लिया तो अब हमारे पास आ जाता है मोमेंट ऑफ इनर्शिया निकाल लिया। अब हमें इलास्टिक प्लास्टिक मॉडुलस ऑफ़ section निकालना है that is Z E ठीक है जेड ई निकालने के लिए सिंपल जेड ई जेड निकाल रहे हैं with respect to Z axis निकाल रहे हैं जेड को। तो हमारे पास सिंपल सा है I Z divide by Y इनको जब हम डिवाइड कर देंगे तो हमारे पास आ जाएगा प्लास्टिक मॉडुलस ऑफ़ section तो I Z जो है हमारा वो हमें दिया था, हमने फाइंड किया था। तो डिवाइड बाय वाई वाई की वैल्यू हमने टोटल में से ये न्यूट्रल एक्सिस को माइनस कर देना है तो वाई की वैल्यू हमारे पास आ जाएगी। हम मैक्सिमम वाली यहाँ पर कंसिडर कर रहे हैं। तो जब इसको हमने सॉर्ट आउट किया तो हमारे पास आ गया कुछ इस तरह से आंसर हमारा जेड ई जेड का। उसी तरह जेड ई वाई भी हमें निकालना है तो जेड ई वाई में simple I Y divided by Y करना है। तो आई वाई हमने यहाँ पर जैसे कि फाइंड किया है तो इसको क्या करना है, जब सारी वैल्यूज़ डालेंगे तो डिवाइड बाय वाई से कर दिया तो हमारे पास आ जाता है जेड ई वाई की वैल्यू that is 580 तो दोनों के इलास्टिक मॉडुलस हमने निकाल लिए हैं तो इलास्टिक मॉडुलस जो हमने फाइंड करने थे वो with the help of moment of inertia हमने फाइंड कर लिए दोनों के। तो काफ़ी आसान है ये, कोई मुश्किल नहीं है इसमें, सिंपल फॉर्मूला है। अब प्लास्टिक मॉडुलस ऑफ़ section हम निकालने जाएँगे इसका।